आप अपने जीमन में देख लीजिए इंस्पिले साल जहां पर आप अपना पर अनुभो करते होंगे कितने ही ठक्कर क्या होंगे सोने का मन करता होगा शरीर साथ नहीं देता होगा कि आपके बातिजे को कुछ हुआ है अस्पतад है सारी ठकान बढ़ जाती है स्कूटर लेकर क्या भागते हैं रात भर उसकी सेवा में लगे रहते हैं क्यों आपका अपना ह Corinna मिट जाती है आप स्वहें जूट जाते हैं मेरी जिंदगी भी हर पल शरीर का धर्प करता ही है लेकिन उसी पल मुझे ज्ञान में कोई अपना कोई अपनों के लिए कभी ति पुरा से कोई खबार केरल से कोई खबार कभी दिली से कोई खबार तो फिर मन करता है रहे उठो यार चलो दोड़ो तो सबसे बड़ी बात है मन की अवस्था दूसरी बात है माइड स्पिरिट इंपोर्टेंट कि हमें भी क्योंकि मैं चाहूँगा मेरी जिन्दी की ऐसी कि हाथ तो प्रदान मंतरी हूं तो कोई और आपके लिए जाएगा पानी भी लिएगा लेकिन मुझे मालूँभ इसके भाद क्या हो जाए और इसले मैं जानता हूं कि मैं कभी भी किसी पर बोज कुगा कि मेरे मन का इछ चाह है और प्रदान मेरी सहायता करे ऐसे ही चाहिए हसते खेलते बाते करते चला जावत किस तुछ दिए. What a helping state, taking this inspiration friends. It is life. जिंदगी में किसी पर बोज न बनूँ. अर इसलिए शरीर को जितना फित रख सकता हूं. शरीर से जितना काम दे सकता हूं. जितने नियमों का पानन कर सकता हूं. जितना भी मैं सिख पाया हूं, उसको मैं जीने का प्रियास करता हूं. और मैं सभी नौजवानों से कहना चाहूंगा, देखिए, देजिए. कि विरासत में बहुत कुछ मिल सकता है. लेकिन अपने आपको फित रखना, बहुत बड़े चितना. अपने बाबाब की विरासत के उपर भरोसा नहीं रख सकते हैं, वो आपको अपने आप करना करता है. वो विरासत में आपको उचाही दे सकते हैं, विरासत में चमड़ी का कलर दे सकते हैं, विरासत में बड़िया आँखे दे सकते हैं, नाग नक्षे दे सकते हैं लेकिन भीतर की तबियत तो आपको समालनी ही होती है और मेरा अनुभव कहता है कि एक डिटेश्मेंट जो होता है वो अपने आप एक बहुत बड़ी तापत होता है और दूसरा नियमों से जिन्दगी जीने से आप जिस काम के लिए निकले हो जो सके उतना हमने जीवन ऐसा जीना चाहिए कि कभी किसी पर बोज रवने हो या या इस फिटनेस मंत्रा तो आपने कि इस विरासत में नहीं मिलती है यह तो आपने यूस को बात कर रहा है तो यह बहुत से सवाल है मैं नाम पढ़ता हूँ और अब